एक बार वृंदावन से किसी दूर थोड़े दूर गांव पे कुछ लोग कुंभन दास जी के पास आए और आकर उनसे निवेदन करने लगे कि आपसे हमें श्रीमद् भागवतम सुनना है। अब उन्होंने बड़ा मना किया, लेकिन चूंकि भागवत जी की बात थी, कुल मिला के हुआ ये कि उन्होंने ऐसी हिसाब किताब बनाया कि भैया शाम को तो मेरे मेरे ठाकुर जी के पास आना ही है, मैं सुबह आऊंगा और शाम को आप छोड़ के जाओ मुझे। बात चर्चा हुई और चर्चा इस तरीके से बढ़ गई। अब भगवान के भोग की बारी, मैं जाऊंगा तो भगवान के भोग इत्यादि का क्या होगा। तो श्री कुंभन दास जी ने अपने छोटे छोटे से पांच छह वर्ष की आयु के पुत्र रघुनंदन को बोला, रघुनंदन अब से मैं भोग तैयार करके जाया करूंगा और तब तक ये लोग आ जाते हैं, तुम बड़े प्रेम और भाव के साथ भगवान को भोग कराया करो। रघुनंदन पिताजी की बात मान ली। अब यहां भोग तैयार होता, वो चले जाते, रघुनंदन उतारते भोग, तैयारी करते, भगवान को भोग खिलाते, वो लगाकर जाते, ये खिलाते। रोज शाम को कुंभन दास जी लौट के आते वृंदावन और पूछते, बेटा भोग लगा दिया? हाँ पिताजी लगा दिया। कहाँ है भोग? बोला वो तो लगा दिया, आपने बोला था लगाने को तो लगा दिया, अब अब खा लिया भगवान ने तो कैसे? रोज की घटना हो गई। कुंभन दास जी कहने लगे, लाला कुछ गड़बड़ कर रहा है। यही नामदेव के साथ हुआ, यही मीरा के साथ हुआ, देखो कितनी बड़ी बात है, लाला कुछ गड़बड़ कर रहा है। रोज कहें देख सही बता, बोला पिताजी खा लेते हैं, भगवान खा लेते हैं, आपने तो कहा खिलाओ, ये झूठ वाली कौन सी बात है, आपने कहा खिलाओ, हमने खिला दिया। तो उन्होंने सोचा कि ये कुछ तो गड़बड़ है। तब श्री कुंभन दास जी ने एक दिन जब कथा विश्राम हो गई तो उस दिन वो घर पे ही थे, तो उन्होंने क्या किया कि लाला आज मुझे थोड़े काम से जाना है तो मैं भोग बना रहा हूं। भोग में बनाए उन्होंने लड्डू, भोग में उन्होंने बड़े सुंदर सुंदर लड्डू बनाए और लड्डू बना के थाल सजा दिया। बेटे रघुनंदन से कहते हैं कि बेटा मैं थोड़ा बाजार तक जा रहा हूं, तुम ठाकुर जी को भोग लगा दो। और उनके पास भगवान का बाल अवस्था का चित्रपट था, छाया चित्र, चित्रपट तस्वीर थी, उसकी पूजा करते थे। तो भगवान बाल रूप में उनके यहां थे। अब सब क्या हुआ कि इन्होंने लड्डू की थाली तो दे दी और लड्डू की थाली दे के बच्चे को गए और थोड़ी देर में जाके पीछे कहीं जाकर छिप गए। लाला ने तैयारी की, तुलसी दल रखा और जो जो बताया था वैसे शुरू किया, आओ भोग लगाओ, आओ भोग लगाओ, आओ भोग लगाओ। तो महाराज हुआ ये कि भगवान तस्वीर से बाहर निकले।
भगवान तस्वीर से बाहर निकले, बालक रूप में घोंटू घोंटू चल रहे हैं। तो उन्होंने एक हाथ में, दोनों हाथ में लड्डू उठा लिए। भगवान के एक हाथ में लड्डू, नीचे दोनों हाथ में लड्डू है, और दोनों हाथ में लड्डू होना चाहिए, जीवन तो तब आनंदमय है। तो उन्होंने एक एक लड्डू लिया, मुंह में रखा और दूसरे लड्डू को हाथ लगाया। इतने में कुंभनदास जी सामने आके खड़े हो गए। सामने आके जैसे ही खड़े हो गए तो बस वो कहने लगे, भगवान बस मैं आपके दर्शन करना चाहता। भगवान ऐसी ही पोजीशन में चित्र में बस गए। वो लड्डू यहां का यहां रह गया और यहां वाला हाथ में रह गया। तो उस स्थिति में ही कुंभनदास जी को दर्शन दिए भगवान ने, उससे ऊपर नहीं दिए। और चूंकि ये दर्शन वृंदावन में हुए, रघुनंदन की कृपा से हुए, तो कुंभनदास जी को जो दर्शन हुए थे भगवान के, ये वही चित्र जो उनके चित्रपट में छप गया फिर वापस, यही चित्र पूरे विश्व में प्रचलित है कि भगवान लड्डू गोपाल हो गए। बोलिए लड्डू गोपाल भगवान की।
जय हो।